आज है फिल्मी फ्राइडे और थिएटर में रिलीज हुई है जयेश भाई जोरदार। साथ ही अमेजॉन प्राइम पर आई है मॉडर्न लव मुंबई। दोनों के रिव्यूज आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे और एंटरटेनमेंट से जुड़ी बड़ी खबरें आपको हमारे The cinema show पर मिल जाएंगी। नमस्ते, मेरा नाम है जीशा और चलिए डालते हैं नजर आज की बड़ी खबरों पर। Oscar award winning film Dune के दूसरे पार्ट की अनाउंसमेंट हो गई है। इस बार टिमोथी शैलेमे के साथ क्रिस्टोफर वॉल्कन भी होंगे। इस बार फिल्म में बहुत से नए कैरेक्टर्स देखने को मिलेंगे। Kangana Ranaut की फिल्म Dhaakad का दूसरा ट्रेलर आ गया। मूवी में कंगना एजेंट अग्नि के रोल में है। एक्शन पैक्ड इस फिल्म में Arjun Rampal और Divya Dutta भी दिखेंगी। फिल्म 20 मई को रिलीज होगी। Taapsee Pannu की फिल्म Dobaaraa की release date आ गई। अनुराग कश्यप के डायरेक्शन में बनी ये फिल्म 19 अगस्त को रिलीज की जाएगी। Salman Khan ने फिल्म Kabhi Eid Kabhi Diwali की शूटिंग शुरू कर दी है। फरहाद सामजी के डायरेक्शन में बन रही इस फिल्म की शूटिंग मुंबई में की जा रही है। मूवी में आयुष शर्मा भी नजर आएंगे। Rajkummar Rao और भूमि पेडनेकर की फिल्म Bheed की release date आ गई। इसे 18 नवंबर को रिलीज किया जाएगा। Munna Bhai M.B.B.S वाले मकसूद भाई यानी एक्टर Surendra Rajan एक्टिंग छोड़ने वाले हैं। उनकी उम्र चौरासी साल की है। रिपोर्ट्स के मुताबिक उनकी आखिरी फिल्म होगी who am आई। ये एक फिलोसॉफिकल ड्रामा फिल्म है जिसे 24वें यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल में दिखाया जाएगा। एमएक्स प्लेयर की सीरीज आश्रम 3 का ट्रेलर आ गया। प्रकाश झा के डायरेक्शन में बनी इस सीरीज में बॉबी देओल बाबा निराला बने हैं। इसे 3 जून से देखा जा सकेगा। अमेजॉन की सीरीज Mirzapur 3 से Ali Fazal का फर्स्ट लुक आया है। अली ने कल इंस्टा पर ब्लैक एंड व्हाइट तस्वीर शेयर की थी जिसमें वो अपने गुड्डू भैया लुक में दिख रहे हैं। संतोष सिवन के डायरेक्शन में बनी जैक एंड जिल की release date पता चल गई। Manju वारियर फिल्म में लीड रोल प्ले करेंगी। ये साइंस फिक्शन फिल्म 20 मई को रिलीज होगी। Mahesh Babu ने कुछ दिनों पहले बयान दिया था कि बॉलीवुड उन्हें अफोर्ड नहीं कर सकता, इसीलिए वो बॉलीवुड में काम करके टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते। इस पर अब बॉलीवुड स्टार्स के रिएक्शंस आ रहे हैं। कुछ दिनों पहले सुनील शेट्टी ने इस पर बोला था, अब Kangana Ranaut ने इसका रिप्लाई किया है। एक इंटरव्यू में कंगना ने कहा, ये तो उन्होंने सही कहा, मैं उनसे अग्री करती हूँ इस बात पर। मैं इस बात से वाकिफ हूँ कि उन्हें फिल्म मेकर्स से बहुत ज़्यादा काम मिलता है। उनके जनरेशन के एक्टर्स तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री में इतनी फिल्में बना रहे हैं तो बॉलीवुड तो सच में उन्हें अफोर्ड नहीं कर पाएगा। कंगना ने कहा कि वो अपनी इंडस्ट्री के प्रति रिस्पेक्ट दिखा रहे हैं और हमें उनसे कुछ सीखना चाहिए। साउथ और बॉलीवुड इंडस्ट्री की इस बहस पर Ranveer Singh ने भी बयान दिया। बॉलीवुड लाइव से बात करते हुए उन्होंने कहा, मैंने पुष्पा देखी, मुझे तेलुगु नहीं आती, आर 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 देखी जबकि मुझे उनकी भाषा नहीं आती, मगर उनके काम को देखकर मैं बहुत खुश हुआ। मुझे उनके काम पर गर्व है। ये सब तो अपना ही है यार, इंडियन सिनेमा एक ही है। शाहरुख खान की साल उन्नीस सौ तिरानवे में आई फिल्म माया मेम साहब नेटफ्लिक्स से हटने जा रही है। इस ड्रामा मिस्ट्री फिल्म को अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो देख डालिए। आर्या बब्बर जल्द ही पंजाबी फिल्म वेस्टर्न गवैया में दिखाई देंगे।
फिल्म को परमजीत सिंह डायरेक्ट करेंगे। कहानी एक सिंगर की होगी जिसकी लाइफ जर्नी को दिखाया जाएगा। फिलहाल मूवी प्री प्रोडक्शन मोड में है। जैसा कि हमने बताया, कंगना की फिल्म Dhaakad का दूसरा ट्रेलर आया, जिसे Salman Khan ने अपने इंस्टा पर शेयर करके फिल्म की टीम को बधाई दी। कंगना ने इसके लिए सलमान को thanks कहा। उन्होंने इंस्टा स्टोरी शेयर करके कहा, thank you मेरे दबंग हीरो, जिनका दिल सोने जैसा है। मैं अब कभी नहीं कहूंगी कि मैं इंडस्ट्री में अकेली हूं। Rajkummar Rao और सान्या मल्होत्रा की film hit the first case की रिलीज डेट आ गई। तेलुगु फिल्म हिट की ये हिंदी रीमेक फिल्म 15 जुलाई को रिलीज होगी। फिल्म शैलेश कोलानू ने डायरेक्ट की है। तो बस ये थी आज की बड़ी खबरें। आपके लिए इन खबरों को लिखा है हमारी साथी मेघना ने। अब वीकेंड शुरू हो चुका है तो खूब सारी फिल्में और सीरीज देखें। सजेशंस के लिए हमारे चैनल पर लगे रिव्यूज जरूर चेक कीजिएगा और सब्सक्राइब भी करते चलिए। शुक्रिया।
थिएटर और ओटीटी में क्या बढ़िया आया, एक बार रिव्यू तो बताओ।
जानने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें Lallantop सिनेमा।